सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से।
जीत किसके लिए, हार किसके लिए, जिंदगी भर से टकरार किसके लिए। जो भी आया है वो जाएगा एक दिन यहाँ से, फिर ये इंसान को इतना अहंकार किसके लिए। सच्चाई हमेशा खामोश रहने वाले इंसान के अंदर ही मिलती है, झूठ बोलने वाले तो हमेशा शोर मचाते रहते हैं। जब रिश्तों में झूठ बोलने की आवश्यकता महसूस होने लगे, तब यह समझना कि अब रिश्ता समाप्ति की ओर है। Aaj Ka Panchang 4 फरवरी 2022, दिन शुक्रवार, माघ मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि रात्रि 3:46 तक रहेगी। इसके उपरांत पंचमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। पूर्व भाद्रपदा नामक नक्षत्र दोपहर 3:58 तक रहेगी। उत्तर भाद्रपदा नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय सुबह 11:18 से 12:05 तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय दोपहर 12:18 से 1:02 तक रहेगा। आज चंद्रमा कुंभ राशि पर सुबह 10:02 तक रहेगी। इसके उपरांत मीन राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य मकर राशि पर रहेंगे। मीन राशि 4 फरवरी 2022, दिन शुक्रवार। आज हर कोई आपकी तरफ आकर्षित होगा। सब आपकी समझ और शिष्टता से प्रभावित होंगे। खूब प्रशंसा मिलेगी। इस बेहतरीन समय का प्रयोग नए दोस्त बनाने और नए लोगों से मिलने जुलने में करें। इससे आपके सामने नए अवसर भी खुलेंगे। आज आप भरपूर आत्मविश्वास और सकारात्मक सोच से परिपूर्ण रहेंगे। अध्ययन, शोध, लेखन आदि जैसे कार्यों के लिए समय अनुकूल है। पारिवारिक मामलों में आपके सुझाव को प्राथमिकता दी जाएगी। जीवन में जो बदलाव आपको अपेक्षित है वह आने के लिए प्रयत्न करने की आवश्यकता होगी। आपके द्वारा प्रयत्न कम पड़ रहे हैं, प्रयास बढ़ाएं। किसी भी व्यक्ति के साथ पैसों से संबंधित व्यवहार करने से पहले चर्चा जरूर करें। कई जगह जाकर अपने काम का विस्तार करना संभव हो सकता है। कठिन परिस्थिति में पार्टनर का साथ मिलता रहेगा, लेकिन पार्टनर की भी अपेक्षाओं का ध्यान रखना जरूरी होगा। बच्चों की सेहत संबंधी चिंता महसूस होगी। सावधानियां, बिना मतलब किसी से भी ना उलझे, अन्यथा इसका खामियाजा या नुकसान आपको ही भुगतना पड़ेगा। कोई रुके हुए या उधार दिए हुए पैसों की वापसी के लिए विशेष प्रयास करने पड़ेंगे। युवा वर्ग अपने करियर के प्रति फोकस रहें। बात करते हैं लव लाइफ की। पति पत्नी व्यर्थ की समस्याओं में ध्यान न देकर आपसी संबंध मधुर रखें। विपरीत लिंगी व्यक्तियों के साथ व्यवहार करते समय मर्यादा बनाकर रखना जरूरी है। आपका पार्टनर आज कोई एडजस्टमेंट या सेटलमेंट करने के मूड में नहीं है, इसलिए आपको अपने अहंकार को नियंत्रण में रखना होगा। बेहतर होगा कि आप कोई विवाद उपजाने वाले मुद्दे ना उठाएं। आज छोटी छोटी कहा सुनी भी बड़े विवादों का रूप ले सकती है, क्योंकि आपके पार्टनर आपसे भी अधिक उग्र स्वभाव में है। अगर आप बड़े उलटफेर से बचना चाहते हैं तो आपको रोमांटिक मामलों में भी सावधान रहना होगा। बात करते हैं करियर की। अगर आप बेरोजगार हैं तो एक अवसर आज आपके दरवाजे पर अपनी दस्तक दे सकता है। दोनों हाथों से इसे लें। आपके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है। मुफ्त सलाह प्रदान करने वालों से दूर रहें। आप नौकरी पाने के पश्चात अपनी ईमानदारी और समर्पण दिखाएं। आपको एक नए क्षेत्र से अवसर प्राप्त हो सकते हैं। विभिन्न क्षेत्रों से आप अपने लिए नौकरियां खोजें। इस समय व्यवसायिक यात्राओं संबंधित प्रोग्राम बनेंगे, परंतु फाइनेंस संबंधित कार्यों में किसी भी तरह की लापरवाही ना करें। आर्थिक कश्मकश बनी रहेगी। दोपहर बाद अचानक ही परिस्थिति अनुकूल होगी और आपको कोई बेहतरीन ऑर्डर भी मिल सकता है। बात करते हैं सेहत की। तनाव और थकान हावी होने से बचें। स्वास्थ्य के प्रति अपना सकारात्मक दृष्टिकोण आपको स्वस्थ ऊर्जावान बनाकर रखेगा। आज अपने व्यवहार में व्यस्त होने, खुशी और बेहतर सेहत की खुशी अलग ही दिखेगी। आप आज दान करने के मूड में रहेंगे और अपनी खुशी सबके साथ बांटने के लिए भी तैयार रहेंगे। इससे आप सबके बीच लोकप्रिय हो जाएंगे। हंसी मजाक वाला स्वभाव और आपका स्वास्थ्य कुछ ऐसी चीजें हैं जिससे आपके आसपास लोगों को ईर्ष्या हो सकती है। सेहत का पूरा ख्याल रखें। आज का उपाय, आज आप माता लक्ष्मी जी के समक्ष घी का दीपक जलाएं, शुभ रहेगा।
जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।